अज़ चांगर ताटानगर से पतना ताटानगर से उरिचा के ब्रह्मपूर आज जारखन भी उन राजयों में शामिल हो गया है जहां रेलवे कने नेट वर्क का सो प्रतिसरल इलेक्रिफिकेशन हो चुका है अमरेज भारत स्टेशन योजना के तहरे जारखन के प्रता से अधिक रेल्बी स्टेशनों का भी काय कल्प किये जा रहा है अब मैं अपने आधानिये प्रधान मंतरी महोज़ा श्री नरेंद बोदीजी से साधर एवन सवने आगरे करूँगा कि टाटा नगर पटना वंदे भारत एक्स्प्रेस को हरी जंडी दिखा कर आप इसकी प्रता म्यात्रा का शुभारम करें माली हरी जंडी दिखाते ही बंदे भारत ताटा नगर पटना अपने तत्रम यात्रा पर रवाना आप यसा देख सकते हैं इतना उत्सा यात्रियों के चहरे पे मुस्कुराटें बयान करते हुए यहां पे उपस्तित अथिदियों की उत्सा आज एक नई तस्वीर दिखाते हुए जब मैं राची एरपोर्ट पर पहुँचा तो एक बहन ने कर्मा पर्व के प्रतीक इस जावा से मेरा स्वागत किया इस पर्व में बहने अपने भाई की कुसलता की कामना करती हैं मैं जार्खन के लोगों को कर्मा पर्व की बधाई देता हूँ आज इस शुप दिन जार्खन को विकास का नया आशिरवाद मिला है छे नई बंदे भारत ट्रेने साड़े छे सो करोर से जाजा की रेलवे परियोजनाए कनेक्टिविटी और यात्रा सुविदाओं का विस्तार और इस सब के साथ साथ जार्खन के हजारों लोगों को पी-एम आवास योजना के तहट अपना पक्का घर मैं जार्खन की जनता जनारदन को इन सभी विकास कारियों के लिए बधाई देता इन बंदे भारत ट्रेनों से जो और राज्जे से भी जूड रही है मैं उन सभी को भी बधाई देता हूँ साथ क्यों एक समय था जब आधुनिक स्विधाएं आधुनिक विकास देश की केवल कुछ शेहरों तक सिमीत रहता था जार्ज गहन जैसे राज्जे आधुनिक इंफ्रासेक्टर और विकास के मामले में पीछे छूट गए थे लेकिन सबका साथ सबका विकास के मंत्र ने देश की सोच और प्रात्मिक्ताओं को बदल दिया है अब देश की प्रात्मिक्ता देश का गरीब है अब देश की प्रात्मिक्ता देश का आधिवासी है अब देश की प्रात्मिक्ता देश का दलीद बंची पर पिछला सवाज है अब देश की प्रात्मिक्ता महिला हैं युवा हैं किसान है इसलिए आज दूसरे राज्यों की तरही जारखन को बंदे भारत जैसे हाइट ट्रेक ट्रेने मिल रही है आज दुने की इंफ्रासेक्टर मिल रहा है साथियों आज तेज विकास के लिए हर राज यहर शहर बंदे भारत जैसे हाइट पूर्ट ट्रेन चला चाहता है अभी कुछी दिन पहले मैंने उत्तर और दक्षिन के राज्यों के लिए तीन नई वंदे भारत एस्प्रेस को हरी जन्ली दिकाई थी और आज टाटानगर से पटना, टाटानगर से उडिशा के ब्रह्मपूर राउर केला से टाटानगर होते हावडा, बगलपूर से नुमका होते हावडा देवगर से गया होते हुए वारानसी और गया से कोडर्मा पारतना दनबाद होते हुए हावडा के लिए वंदे भारत एस्प्रेस की शेवा सुरू हुई है और अभी जब मंच पे आवास वित्रान का कारकम चल रहा था, उसी समय मैंने जंडी दिखा करके इन सभी वंदे भारत ट्रेनों को बिदाई भी दे दी और वो अपने गंतविस्थान पर चल पड़ी है पुर्वी भारत ने रेल कनेक्टिविटी की मिस्तार से इस पूरे छेत्र के अर्थ्रव्य व्वस्ता को मजबूती मिलेगी इन ट्रेनों से कारवबारियों को उच्छास्त्रों को लाब होगा इससे यहां आर्थिक और सांस्तुरत गर्टिविद्या भी तेज होगी पुर्ण के हमें लोग बाबा वैद्दिनाथ के भी दर्शन करने जाएंगे इससे यहां परियाटन को बढ़ावा मिलेगा टाटा नगर तो देश का इतना बड़ा उद्धोगी केंद्र है याता यात के अच्छी सुविदा यहां के उद्धोगी विकास को और घति देगी परियाटन और उद्धोगों को बढ़ावा मिलने से जारखन की विवाओं के लिए रोजगार के आउसर भी बढ़ेगे साथो तेज विकास के लिए आधुने ग्रेज इंफ्रासेक्चर उतना ही जरूरी है इसलिए आज यहां कई नए प्रोजेश पे शुरू किये गए है मदुपूर बाइपास लाइन के अधार चला रखी गई है इसके तयार होने के बाद हावडा दिल्ली मुखे लाइन पर ट्रेडों को रोकनी की जुरूरत नहीं होगी बाइपास लाइन शुरू होने से गिरिडी और जसीडी के बीच याता की भी कभी समय कम हो जाएगा अज हयाली बाद ताउन कोचिंग डिपो की भी आजार चला रखी गई है इससे कई नई ट्रेनें सेवाओं का सुरूर करने में सुविदा होगी कुर्फुरा से कनारवा तक रेल लाइन का दोरी करान होने से जारखन में रेल कनेक्टिविटी और मजबूत हुई है इस सेक्षन से दोरी करन का काम पूरा होने सब स्टील और दोग से जुड़े माल की दुहार दुलाई और आसान हो जाएगी साथियों जारखन के विकास के लिए केंदर सरकाने राज में निवेद भी बढ़ाया है और काम की गती भी तेज की गई इस साल जारखन में रेल इंट्रसेक्टिव के विकास के लिए साथ हजार करोड़ प्य से जादा का बजेट जिया गया अगर हमें इसके तुलना दस साल पहले मिलने वाले बजेट से करें तो इस सोला गुना जादा है रेल बजेट बढ़ने का असर आप लोग देख रहे हैं आज राजय में रई रेल लाइन्स विजाने उनके दोरीकान करने और स्टेशन अप रादुनिक स्विदाए बढ़ाने का काम तेजी से हो रहा है आज जारखन भी उन राजयों में शामिल हो गया है जहां रेलवे कने नेट्वर्क का सो प्रतिसल इलेक्रिफिकेशन हो चुका है अमरिज भारत स्टेशन योजना के तहर जारखन के प्रता से हज़िक रेलवे स्टेशनों का भी कायकल्प किये जा रहा है साथियों आज यहां जारखन के हजारो लाभारतियों का प्का घर बना रिख लिए पहली किस्त जारी की गई है पी em आबास योजना के तहद हजारों लोगों को प्का घर मिल भी बंदगर बना कर दिया गए है हमें याद रखना है जब एक परिवार को अपना घर मिलता है तो उसका आत्मसमान बढ़ जाता है वो अपना वर्तमान सुदार्रे के साथ भी बहतर भविश के बारे में सोचने लगता है उसे लगता है कि कुछ भी संकट हो तो भी उसके पास एक अपना घर तो रहे गई और इसे जार्खन के लोगों को सिर्फ पके गरी नहीं मिल रहे पीएम आवास दिवजना से गावों को और शहरों में बड़ी संक्या में रोजगार के अवसर भी तयार हो रहे साथ क्यों 2014 के बाद से देश के गरीब दरीद वंचित और आजिवासी परिवारों को ससक्त बनाने के लिए कई बड़े कदम उठाये गए जार्खन समय देश भर के आजिवासी भाई बहनों के लिए पीएम जन्मन योजना चलाई जा रही है इस योजना के वादम से जन्जातियों तक पहुँचने की कोशिस हो रही है जो बहुत पीछे हैं ऐसे परिवारों को घर, सड़क, बिड़ली, पानी और सिक्षा देने के लिए अधिकारी खुद उन तक पहुँचते हैं ये प्रयास विश्ची जारखन के हमारे संकल्पनों का हिस्सा है मुझे विश्वास है, आप सब के आसिरवात से इसंकल भी जूरू पूरे होंगे हम जारखन के सपनों को साकार करेंगे इस कारखन के बाद, मैं एक और विशाल जन्सभा में भी जा रहा हूँ पाट-दस मिनिट में ही मैं वहाँ पहुँच जाऊंगा वहाँ बहुत बड़ी संगह में लोग में इनतजार कर रहे हैं वहाँ मैं विस्तार से जारखन से जुड़े दूसरे विशोव पर भी बात करूंगा लेकिन मैं जारखन वाज्यों की शमा भी मांगता हूँ क्योंकि मैं राची तो पहुँच गया लेकिन प्रकूर्टे ने मेरा साथ नहीं दिया और इसलिए यहाँ से हेलिकॉप्टर निकल नहीं पा रहा है वहाँ पहुच नहीं पा रहा है और इसके काण मैं वीडियो कानफरंसे इन सारे कारकमों का आज उद्गाड़न और लोकारपन कर रहा हूँ और अभी सार्वजेनिक सभा मैं भी मैं सबसे वीडियो कानफरंसे जीब भरकर के बहुत सी बाते करने वाला हूँ मैं फिर एक बार आप सभी आए इसके लिए आपका बहुत बहुत दन्यवाद करता हूँ नमस्कार पनोर्मा ग्रुप जो सोचता है वो करता है आपके अपने सपनों का आशिया नहा ये लो मुह मिठा करो आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया अब हम पुर्णिया वापस जाएंगे जॉब छोड़ दिया है मतलब ये घर कैसे चलेगा हम करेंगे क्या और माबाबुजी क्या बोलेंगे इसलिए मैं एक और मिठाई का डबा लाए अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है लेकिन पुर्णिया में हम रहेंगे कहां अपना घर भी तो नहीं है वहाँ इसलिए तो एक और मिठाय का डबा अलग से लाया हूँ हमने पुर्णिया में घर ले लिया है पुर्णिया के e-homes panorama में पुर्णिया में panorama group लेकर आये हैं e-homes panorama बड़ा घर, आलिशान जिंदगी और अत्यादुनिक सुविधाओं के सग अड़े अड़े आप क्यों मूमीठा करवा रही हो क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे है घर वापसी की खुशी पुर्णिया में e-homes panorama के संग e-homes panorama luxurious lifestyle redefined